जब life insurance include insurance या insurance include life insurance जो अभी मैं बता रहा था आपको पहले हम समझ लेते हैं करना कैसे हैं फिर आ गया थे हम ठीक है पहले समझते चलो अब मान लेते हैं मैं एक इसामपल ले रहाँ ठीक है दो एक्जामपल कराओंगा उसके बाद हो सारा समझ में आ जाएगा एक्जाम्पल नंबर वन मैंने कहा कि मेरा जो है इंस्वारेंस जो इंस्वारेंस प्रीमियम है मान लो बीस हजार है अब इसके नीचे मैं अड्जस्मेंट लिख देता हूँ मैंने कहा इंस्वारेंस प्रीमियम इंक्लूड दो हजार फॉर लाइफ इंस्वारेंस यानि इंस्वारेंस प्रीमियम में जो दो हजार इंक्लूड है वो किस चेज का है लाइफ इंस्वारेंस का है अब इसका ट्रीटमेंट क्या होना चाहिए एक आपके सामने बना देते हैं ट्रेडिंग और पी एंडल और एक बना देते हैं आपके सामने बैलेंस शीट यह हो गया बैलेंस शीट और यह हो गया ट्रेडिंग या पी एंडल कहलो सबसे पहले इंस्वारेंस आपका 20,000 है तो पी एंडल में डालोगे आप इंवारेंस है ना कितना लिखोगे अब अर्जिस्मेंट में पता हैं के भाईया 2,000 रुपए किस से रिलेटिड है और लाइफ इंस्वारेंस क्या होता है हमारे लिए drawing होता है life insurance क्या होता ड्राइंग तो इसका मतलब P&L में ये गलत लिखा हुआ है तो इसको कैसे ठीक किया जाए इसमें से सबसे पहले minus कर देंगे क्या life insurance premium और अब P&L में जो बचेगा कितना बचेगा और यही क्या होगा मान लेते हैं पहले से आपको capital अगर given हो चार हजार या चालिस हजार तो आप इसमें से क्या माइनस कर दोगे ड्रॉइंग और ड्रॉइंग के नाम कर दो या फिर आप कर सकते हो LIP और कितने माइनस करोगे तो दो एंट्री हो गए इस adjustment की देखें और हैर एंट्री डबल जाता एक debit एक credit यहाँ पर आपका debit में में से माइनस करने का मतलब credit हो गया और credit में माइनस करने का मतलब क्या हो गया debit तो पहले यह वाला देखें जब कुछ इंकलूड होगा तो उसे कैसे करेंगा यहां तक वताई है कोई ॉट है समझ में आ रहा है एक और adjustment देखें मैंने बोला दो दो एक्जाम्पल लेंगे उसके बाद फिर हम जो चार्ट बना रखेंगे उस चार्ट को समझेंगा कोई फरक ने पड़ेगा एक और देखें एक्जाम्पल माल लेते हैं मेरा इंसॉरिंस है फिर से 20,000 और इसमें कहां इंक्लूड अट्जस्मेंट तीन लोगा इंफेक्ट में एक्जाम्पल ठीक है इसमें मैंने कहां इंसॉरिंस इंसॉरिंस इंक्लूड रुपीस आठ हजार या आठ की जगह पे थोड़ा सिंपल डेटा लेते हैं आठ छे हजार छे भी नहीं लेते हैं आठ ही लेते हैं पहले वाले में आठ हजार ठीक है इंसॉरिंस इंक्लूड आठ हजार फोर लाइफ एंड बैलेंस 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 तिल 31,7,36,36,2023 ठीक है 36,2023 और हमारा साल जो चल रहा है ना एक चार दो हजार बाइस से लेके 31,3,2023 तक का हम कामसारा करने पहले हैं ठीक है चलिए अगेर हम दू चीजे बना लेते हैं एक पी एंडल और साथ के साथ एक क्या बना लेंगे हम ट्रीडिंग मतलब स्वरी बैलेंस शीट यह लीजे यह बना लिया पी एंडल और यह बना लिया हमने बैलेंस शीट ठीक है यहां तक क्लियर है अब कुश्चन को हम समझते हैं सबसे पहले इंस्वरेंस हमारह बीस हाजार एतो पी एंडल बें आ जाएगा इंस्वरेंस है के नहीं अब इसमें से एलाइची पहले – मतलब लाइफ इंस्वरेंस करोगे कितने को बचे कितने कि अब यहां से माइनेस कर दोगे कितने हैं कि समझे लेकिन इसके बाद ना डेट है अगर हम बात करते हैं डेट की अगर फोन अगर कि यहां तक तो आपको पहले भी कोश्चन में देखा था और अभी भी अपने देख लिया ठीक है यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है अब पंगा अगया सब्सक्राइब कि तारीक का क्या दिक्कत है तो अब तारीक के बारे में देखो जैसे मालो मैं आपके सामने टाइम पूरा लाइन बना देता हूं और हमारा जो साल स्टार्ट हुआ है ना वह हुआ है एक चार दो हजार बाईस और यह माल लेते हैं खतम यहां हुआ है एक अत्तिस तीन दो हजार ऑठीस अब हो पूरे क्रूस्टन में यह नहीं कहा कि जो ये insurance है वो कितने time का है बस इसने बोला कि insurance का जो payment है वो कहीं न कहीं इस date से cross कर गया that is वो है 36 2000 लेकिन आपको पता है कि आपको जो खर्चे दिखाने चाहिए अपने पास वो दिखाने चाहिए कहां से कहां तक के एक साल का सरफ यहां से यहां तक का क्योंकि trading P&L जो बनता है बनता है हमेशा एक साल का लेकिन खर्चा जो है हमारे साल से exceed जा रहा है अब मुद्दे की बात आती है कि जो ये insurance का है खर्चा ये कितने time का है तो जब आपको इस तरीके से given हो तो आप हमेशा मानेंगे ये insurance है एक साल का ही जो बचा हुआ insurance बारा हजार है ना ये एक साल का ही है तो सर जब ये बारा हजार रुपे एक साल का ही है तो फिर extra भी तो जा रहा है फिर उसका क्या अब देखना जरूरी नहीं है कि insurance उसने इस date पे लिया हो हो सकता है कि साल के बीच में insurance लिया हो और insurance की किस तो जाती है हमेशा साल की जाती है लगबग हो सकता है मेभी मैंने यहाँ पे एक जुलाई को insurance लिया हो मैंने एक जुलाई को अपना insurance business का करवा लिया था ठीक है और जो किस insurance की बात कर रहा हूँ यह 12 जर्नल insurance इस date को लिया तो यहां से लेके अगर यहां तक हम time count करें तो एक साल ही हो रहा है अगर मैं इस date पर insurance लूँगा और मैं annual कराऊंगा तो यह तो मार्च से आगे जाएगा ही ना मार्च तक तो एक साल हो इनी सकता इसका मतलब यह 12,000 है 12 महिने का लेकिन कुछ पारट इस 12 महिने में से कुछ महिने इस साल में जा रहे है और कुछ महिने हमारे अगली साल जा रहे है तो अगर ध्यान से देखें तो भाई यह 12,000 रुपे का जो खर्चा है उसे अगर डिवाइड 12 से कर दे तो हमें कितने महीने का मिल जाएगा एक महीने का हिसाब अब हम टाइम काउंट कर लेते हैं जुलाई जुलाई अगस सेप्टेंबर अक्टूबर नौंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च यानि यहां से यहां तक के टैनियोर को अगर देखें तो नाइन मन्त होता है और यहां से यहां के टैनियोर को देखें तो थ्री मन्त होता ह यानि इसमें तीन महिने का prepaid है क्योंकि जब आप साल से ज़्यादा payment कर देते हैं तो वह हिस्सा क्या माना जाता है आपका prepaid तो यहां से तीन महिने का क्या है तो अब इसको अगर एक महिने का है अगर इससे multiply तीन से कर दें that is 3,000 तो यह क्या निकल गया हमारा प्रिपेड निकल गया तो ऐसे situation में less यहां करोगे प्रिपेड और यहां पर आप पीएंडल में आपके रह जाएंगे टोटल और जो 3,000 प्रिपेड था बैलेंशीट के एसेट में भी आ जाएगा प्रिपेड देखिए समझवा है बात आप तो पीछे वाले में एक स्टेप आगे बैढ़ गया पीछे वाले में कोई ऐसा प्रिपेड आउस्टेंडिंग नहीं था इस वाले के अंदर एक डेट आ गया तो डेट के वज़े से सब कुछ क्या हो आपका चेंज हो गया एक तरीके से समझें यहां तक तो नेक्स्ट येर में तो काउंट है तीस चे तभी तो हम प्रिपेड कंसिडर कर रहे हैं तो बीस अजार दिया होता तो भी सिर्फ लाइफ इंसोरेंस तो फिर तो जर्णरल इंसोरेंस को कोई सवाल ही नहीं है अबिस अजार यहां आता है नहीं सिद्धा ड्रोइंग से मईनस बात ही खाथ तो को एरज्ब्मेट ही नहीं पड़ रहाए ग्रॉइंग एडवांस कभी नहीं होता मैंने अगर फांच लाग रुपय बिजनस निकाला है और वह फांच लाग रुपय मैं दस साल पर उपने उपर खर्च करूँ उस से मतलब नहीं है आपके बिजनस से पांच लाग रुपय निकल गया ड्रॉइंग टाइम फेक्टर नहीं होता क्योंकि वो तो पहले भी बिजनस का खर्चा नहीं और अब भी नहीं बनेगा है ना यह किसके उपर सिर्फ फेक्टर देखते हैं जो बिजनस के खर्चे के उपर प्रिपेड आउट से नहीं हाँ इसके अंदर जो life insurance इसने पेड किया है 8,000 उसने 8,000 रुपे बिजनस से निकालके payment किया है हमें यह नहीं देखना कि 8,000 एक साल का या 6 महीने का है या 15 महीने का है हमने यह देखा कि इस duration में जो यह वाला साल था इस साल के अंदर हमने 8,000 रुपे अपने निकाल लिए है और 8, हजार रुपे निकालने के बाद वो ड्राइंग कहलाएगा that's it और इसमें कोई रोल नहीं है अब इसके अंदर ये नहीं सोचना के सर इसके अंदर भी तो तीन महिने का एक्स्ट्रा होगा वो प्रिपेड नहीं है प्रिपेड आउटस्टेंडिंग इस अधर है अध्यस्मेंट इस अध्यश्मेंट इस इंसॉरेंस इंक्लूड और अध्यश्च छे हजार च्छे के जगह पर करते हैं पांच हजार लाइफ इंसॉरेंस and balance paid 14 2000 22 36 2000 23 ठीक है चलो अगेन एक ट्रेडिंग पी एंडल बना लेते हैं यह बन गया हमारा पी एंडल और यह बन गया ट्रेडिंग और सॉरी बैलेंच शीट ठीक है सबसे पहले इंसॉरेंस 20,000 है तो आप पी एंडल में लिखोगे इंसॉरेंस 20 इसमें से LIC यानि LIP कितना है 5 तो माइनस कर दोगे लेस आप यहाँ ड्रोइंग भी लिख दो या LIP लिख दो आपकी इच्छ है बचे कितने और यहाँ पर मान लेते हैं capital हमारा से पहले से ही है कुछ amount यह मैं जम्शन ले रहा हूँ 5 लाख और इसमें से minus कर देंगे हम LIP यह तो हमने पहले वाले point में भी देख लिया था अब अगली बात आती है balance insurance और पिछले वाले से थोड़ा हट के data यहाँ पर यहाँ पर starting से लेके end तक है अगर मैं साल को count करूँ अगर मैं यहाँ पर फिर से वही timeline बना देता हूँ यह देखो खिक है suppose मैंने कहा यहाँ पर यह जो date है यह है 14 यह जो date है 14 2022 और हमारा साल जो खतम हुआ वो खतम हुआ 31 यह देट में बने देता हूँ आपको 362023 तीन डेट से हैं आपके पास यह आपका जो अकाउंटिंग चल रहे हैं सेशन अकाउंटिंग सेशन यहां से लेके यहां तक का है एक साल इसके बाद यह वाला जो time है आपका यह सारा साल के beyond है जिसका time बनता है 3 month और इसका time बनता है आपका 12 month है की नहीं अब इस बार जो मैंने insurance कराया है वह question आपको खुदी बता रहा है कि भाईया insurance आपने जो लिया है वह एक चार को लिया है यानि आपने insurance इस डेट पर लिया है इस डेट पर insurance और इसका payment किया है तिल 2023 तक यानि जो insurance premium इस डेट से आपने total यहां तक का payment किया है यह यह इसका मतलब इसका मतलब यह जो insurance है आपका आपका कितना है 15,000 यह 15,000 जो है वह 12 और 3 15 महिने का है अब divide 15 से करना होगा आपको पिछले वाले सवाल में divide किस से किया था क्योंकि वह insurance annual word सा कुछ नहीं बोला हुआ तो मान लेना जो balance insurance है वो है annual 12 महिने का ही है भले ही आगे जा रहा था लेकिन इस वाले में आपको date का blockage दे दिया कि भाई यह यहां से यहां तक का है तो आपको confusion नहीं है तो आपको एक्स्ट्रा है यानि prepaid है तो अब तीन से multiply करेंगे तो तीन हजार अगें क्या आगे हमारा प्रीपेड मैंने एक्जामपल ऐसा लिखा है कि पिछले और इस वाले का सेम रहे आपको clarity रहे ठीक है यहां से अब फिर से minus करेंगे less prepaid और दूसरा चला जाएगा हमारा balance sheet के assets में prepaid insurance कितने रुपें क्लियर यानि पिछले वाले एक्जामपल में 12 से divide हुआ था क्योंकि annual था और इस वाले में कितने से डिवाइड हुआ 15 से डिवाइड हुआ समझ में आ रहा है बात आपको किसमें मंद कैसे जैसे कैसे कि अठारा महीने ऐसे लिख दे अच्छा यहां पर 36 लिखना भूलिया यह 36 है आप ऐसे कह रहे हो न यहां 36 है वो मैंने लिखा नहीं चलो अब हम इन तीनों को मिला के चार्ट बना लेते हैं कि कैसे कब कब क्या होगा समझ रहे बात को आ जाईए अब देखें इन स्वारेंस में क्या है कि देखिए अगर आपका क्या हो लाइफ ए्नस और क्या हो आपका इंक्लूड इंसॉरेंस ट्राइल बैलेंस में अगर इव्यवन हो निकर्द सथा वो कयाawan क्योंकि drawing है और अगर सिर्फ insurance देता है normal वो कहां चला जाएगा आपका प्रेंडल के debit में अगर trial में है बोलता है life insurance ट्राइल के अंदर तो भी आव ड्राइंग है और अगर सिर्फ insurance बोलता है तो प्रेंडल में जाएगा ठीक है अब बात करते हैं अगर adjustment में आया तो adjustment में जो insurance है उसके उपर prepaid outstanding आपको normal adjustment करना होगा calculate करके prepaid वैसे तो अक्सर prepaid होगा outstanding होगा नहीं तो prepaid और outstanding आपको calculate करना पड़ेगा और life प्लस journal दोनों है तो first calculate life insurance फिर जो बचेगा वो क्या रहेगा journal उसके according adjustment होगा ठीक है न अगर अगर स्रिफ insurance है तो अगर आपका prepaid हुआ insurance मैं इसके अंदर से यह हटाई देता हूं outstanding prepaid जो चलो में बता देता हूं नॉर्मल adjustment होगा prepaid वाले को prepaid के इसाप से और outstanding वाले को prepaid वाले की दो entry हो जाएगी एक less हो जाएगा और एक चला जाएगा balance sheet के asset site outstanding वाली की दो entry हो जाएगी एक add हो जाएगा कहां पर पी एंडल ट्रेडिंग जो भी है और दूसरा चले जाएगा हमारा एड हो जाएगा यानि balance sheet के liability site जो सीखा है हमने अगर आपका दोनों चीजे include हो तो यहां पर दो बाते होंगी ठीक है इसको फिर इसमें लिखने पर थोड़ा इसमें चार्ट में अगर बनाएं तो बन सकता तो है लेकिन फिर वो डिटेल हो जाएगा फिर confusion ना हो जाए पहले यहां सिंपल सम्झ में आ गया तो इसमें ज्यादा कुछ करने की जूरत है नहीं मुझे लगवागा ठीक है